रोज सीयूटी की नई अपडेट आ रही है और Application form भी बहुत जल्दी सीयूटी का आ जाएगा, तो वो क्या डॉक्यूमेंट्स है जो हमें अपने फॉर्म से पहले रेडी कर लेने हैं ताकि हम फॉर्म भरने के टाइम में पैनिक ना हो। पिछले साल भी काफी बच्चे इस परेशानी से गुजरे और उनको Admission प्रोसीजर में बहुत ज्यादा दिक्कत हुई। क्या क्या वो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हैं जो हमें चाहिए अपने Application form भरने से पहले। सो आइए बात करते हैं। सबसे पहली जो चीज हमें चाहिए, हमको चाहिए हमारी टेंथ की मार्कशीट। क्या चाहिए बच्चों? टेंथ की मार्कशीट चाहिए और टेंथ का सर्टिफिकेट। मार्कशीट और सर्टिफिकेट में आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो आपके नाम की स्पेलिंग है, फादर के नाम की स्पेलिंग है, मदर के नाम की स्पेलिंग है, वही स्पेलिंग आप सीयूटी के फॉर्म में भरोगे। अगर वो गलत है तो प्लीज बच्चों उसको आप पहले से ठीक करा लीजिए, अभी आपके पास समय है। तो क्या चाहिए? पहली चीज हमको चाहिए टेंथ की मार्कशीट और हमको चाहिए हमारे टेंथ का सर्टिफिकेट, ये चाहिए। तीसरी चीज क्या चाहिए हमको? हमको एक स्कैन कॉपी चाहिए अपनी फोटो की, स्कैन्ड फोटो चाहिए अपनी, ठीक है। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अभी से रख लीजिए और वो रिसेंट ही चाहिए होती है ताकि अगर, क्योंकि अगले महीने आपका फॉर्म आ जाएगा तो वो रिसेंट ही रहेगी। कोई भी बच्चा अपनी नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं की फोटो ना दे, अभी की रिसेंट फोटो खिंचा के रख ले, वो ही चलेगी, ज्यादा पुरानी फिर वहां पर दिक्कत होती है। और क्या चाहिए हमको? चौथी चीज हमें चाहिए scan copy of our signature, हमको सिग्नेचर की कॉपी भी चाहिएगी, ये भी आप ध्यान रखिए। इसके बाद क्या आता है हमारा? आता है ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट। क्या चीज आती है हमारी? आती है ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ। अब क्लास ट्वेल्थ में हमारे पास दो टाइप के बच्चे हैं, समझ लेते हैं एक बार। एक तो बच्चे हैं जो अपीयर हो रहे हैं, एक तो बच्चे हैं जो यहाँ पे अभी इसी साल अपीयर होंगे, और एक बच्चे हैं जो पिछले साल पास आउट हो चुके हैं। जो बच्चे अपीयर हो रहे हैं उनको वहां पे ऑप्शन मिलेगा, वो अपीयर सेलेक्ट कर लेंगे और उनसे वो कोई मार्कशीट सर्टिफिकेट नहीं मांगेगा, रोल नंबर आपका मांगेगा। जब तक आपके पास रोल नंबर आ चुका होगा तो आपको परेशान नहीं होना है। जो भी बच्चे हमारे पास आउट है तो उनको उनकी ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिएगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट उनको चाहिएगी, उनको ट्वेल्थ का अपना सर्टिफिकेट चाहिएगा। और दोबारा से एक चीज याद रखनी है बच्चों आपको, इन चीजों में नाम की स्पेलिंग में कोई मिस्टेक ना हो, वरना जब भी आप सीयूटी का फॉर्म पेपर देने के बाद यूनिवर्सिटी में फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए जाओगे तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, तो इस गलती को आप ना करें। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है लास्ट में हमारा आइडेंटिटी प्रूफ। क्या आता है हमारा आइडेंटिटी प्रूफ? जैसे हमारा आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ज्यादातर बच्चों के पास नहीं होगा क्योंकि वो बिलो सेवन एटीन होंगे, सो पासपोर्ट होगा तो वो भी चल जाएगा। तो उसमें आप दोबारा से सारी चीजें अच्छी तरह चेक कर लीजिए और इनको एक साथ आप रख लीजिए, ये आपके फॉर्म भरने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी रहने वाले हैं। इसके अलावा भी रिजर्वेशन कैटेगरी भी आती है, जैसे हमारी एसटी होगी, एससी होगी और ओबीसी भी होगी। है उन बच्चों को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, उनको लेटेस्ट अपना लेटेस्ट डेट की ये सारे सर्टिफिकेट चाहिएंगे और जब सीयूटी का फॉर्म रिलीज होगा तो आपको वो लेटेस्ट डेट उसमें पता चल जाएगी कि वो अप्रैल की होगी या मई की होगी, आपको उस चीज से परेशान नहीं होना है। फिलहाल के लिए आप लोगों को ये सारी चीजें याद रखनी है। और ये कौन-कौन सी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए बच्चों हमको? हमको चाहिए अपना क्लास टेंथ की मार्कशीट, हर बच्चे के पास होगी।
क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट ये भी हर बच्चे के पास होगा, इसमें जो भी करेक्शन है आप करवा लीजिए। उसके बाद हमको हमारी स्कैन फोटो चाहिए, ये फोटो हमारी लेटेस्ट रहनी चाहिए। उसके बाद हमारे स्कैन सिग्नेचर हमको चाहिए, ठीक है जी। क्लास ट्वेल्थ में हमारे पास दो टाइप के बच्चे हैं, अपीयरिंग और पास। जो अपीयरिंग बच्चे हैं उनको कोई परेशानी की बात है नहीं, वो अपीयरिंग डाल देंगे। पास वाले जो बच्चे हैं उनको ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए, ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट चाहिए। और बच्चे ये भी पूछ रहे हैं सर हमने तो गैप ले लिया, हमने तो पिछले साल बारहवीं करी थी, तो हमें क्या गैप सर्टिफिकेट देना पड़ेगा? तो आपको इसमें सीयूटी के फॉर्म में कोई गैप सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। और लास्ट में हमारा था आइडेंटिटी प्रूफ, जो भी आप आइडेंटिटी प्रूफ देख रहे हैं उसमें देख लीजिए आपका एड्रेस, आपके नाम की स्पेलिंग और ये सारी चीजें ठीक हैं। सो, बच्चों ये डॉक्यूमेंट्स आपके लिए बहुत जरूरी थे। अपनी सीयूटी की और बोर्ड्स की तैयारी के लिए आप जुड़ सकते हैं Higher Education ऐप के साथ। प्ले स्टोर पे जाके आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। बोर्ड्स के साथ सीयूटी की तैयारी के लिए आप Higher Education डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ के अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारे mock test, video lecture, mentorship और लाइव इंटरैक्टिव क्लासेस सारे कुछ मिलने वाले हैं। आप हमारी ऐप विजिट कीजिए और यहाँ पे आपकी बहुत ज्यादा मदद होगी आपके बोर्ड्स और सीयूटी की तैयारी के लिए। सो, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए सर जुड़े रहिए आप।